नुश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है या कैसे टू यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आपर अगर आपका pencard गुम हो गया है चोरी हो गया है या फिर कट फट गया है जिसके विज़से आप यहाँ पर अपने pencard को फिर से पाना चाहते है रेप्रिंट करवा के दोस्तो यह जो process है यह UTI वालों के लिए होने वाला है तो ऐसे में यहाँ पर आपको अपने pencard के पीछे देख लेना है आपका यहाँ पर pencard UTI है कि NSDL का है ऐसे मगर आपका NSDL का होगा तो यहाँ पर YouTube पर हमने पहले ही इस पर वीडियो डाल दिया है तो आप हमारे चैनल पर जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तो वीडियो को start करने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक like नहीं किया लाइक कर दें चैनल पहली बार आये हैं तो subscribe करके बल आइकन भी दबा दें क्योंकि ऐसी वीडियोज आपके जरूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर इन सारे प्रोसेस को करने के लिए आप लोगों को डिफाल्ट क्रोम ब्राउजर एप्लिकेशन को ओपन कर लेना है सर्च के आइकन पर जाना हैं टाइप कर देना है माई यू टी आई एंड इसके बाद आपको इसे यहाँ से सर्च कर लेना है जिसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने पहला ही वेबसाइट दिखाई देगा www.myutitsl.com तो आपको सिंपली इसी पर चले आना है जैसे दोस्तों आप इस पर जाते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा अब दोस्तों यहाँ पर हमें अपने pen card को फिर से print करवाना है यानि कि जो हमारा pen card गुम हो गया है उसे हमें फिर से पाना है तो जिसके लिए आपको UTI TSL Home का एक option दूसरा देखने के लिए मिल जाएगा तो सिंपली आप लोगों को इसी वाले option पर टैप करना है जैसी आप इस पर टैप करते हैं आप लोगों के सामने एक और web page ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का interface दिखाई देगा तो यहाँ पर आप लोगों को नीचे की तरफ देखें आप राइट साइड में अगर देखेंगे तो यहाँ पर बीच में आपको 3.00 का option देखने के लिए मिल जाता है तो simply आपको इसी 3.00 वाले option पर simply tap करना है जिसके बाद यह open हो जाएगा इस तरीके से यहाँ पर आपको बहुत सारे options दिखाई देंगे तो आपको यहाँ पर दोस्तो फॉर pen card का एक option देखने के लिए मिलेगा चौथे नंबर पर तो simply आप लोगों को इसी वाले option पर tap करना है टैप करने के बाद इसमें आपको बहुत सारे options देखने के लिए मिलेंगे तो यहाँ पर आपने pen card को प्राप्त करना है तो जिसके लिए आपको यहाँ पर apply pen card वाले option पर टैप कर देना है जैसे ही आप इस आ जाएगा ऐसे ही banner तो आपको इसे cut कर देना है तो यहाँ पर देखिए अपने पुराने pen card को पाने के लिए आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना है जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे आपको एक option देखने के लिए मिलेगा reprint pen card तो simply आपको click to reprint वाले option पर tap कर देना ह जैसे आप tap करते हैं इस पर आपके सामने एक और नया webpage open होगा जहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है यहाँ पर आपको दो options दिखाई देंगे reprint pen card यहाँ पर regenerate pen card reprint request चेक करने के लिए यहाँ पर reprint pen card हमें करना है तो हमें इस पर tap कर देना है जैसे दोस्तों हम इस पर tap करते हैं हमारे सामने एक और नया webpage open हो जाएगा कुछ इस तरह का webpage open हो जाएगा जहाँ पर दोस्तों आप लोगों को देखिए star mark में जितने भी red box में दिखाई देंगे सभी को आपको compulsory है भरना ही पड़ेगा एंहाँ पर जो red star नहीं दिखाई देगा आप उन्हें छोड भी सकते हैं अब जिसमें दोस्तों आपको यहाँ पर पहले pen नंबर को इंटर करना है फिर second column जो आधार नंबर का है उसे आपको वैसे ही छोड़ देना है उसके बाद दोस्तों आप लोगों को date of birth में month and year को इंटर करना है उसके बाद आपको जो नीचे capture code दिखाई दे रह आओगा number उसे आपको नीचे box में fill कर देना है इतना करते ही दोस्तों आपको submit वाले button पर tap कर देना है जिसके बाद दोस्तों next page पर आपको OTP की तुरू अपने mobile नंबर को verify कर लेना है जो कि आपका register mobile नंबर होगा उसके बाद यहां पर आपको 50 फुपे का payment करना होगा जिस तो कुछ इसी तरीके आप यहां पर UTI के द्वारा online pen card अपना reprint करवा सकते हैं mobile phone की मदस से दोस्तों उमीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रू पसंद आया होगा दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो के लाइक करें दोस्तों शेयर करें ऐसी वगन देमात्रम